हेलो। jyotiraditya scindia के भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो जाने के बाद shivraj singh chauhan को मुख्यमंत्री पद संभालने की जिम्मेदारी मिली। shivraj singh chauhan को एक बार फिर से madhya pradesh के मुख्यमंत्री बनने का मौका मिला और कमलनाथ सरकार गिर गई। shivraj singh chauhan ने मुख्यमंत्री बनते ही महंगाई भत्ते पर रोक लगाने का फैसला किया और अब ये मामला तूल पकड़ता जा रहा है। प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने अब इस मामले में मुख्यमंत्री shivraj singh chauhan को एक पत्र लिखा है। बता दें आपको, प्रदेश में जारी कोरोना संकट के बीच राज्य सरकार ने अपने कर्मचारियों का महंगाई भत्ता बढ़ाए जाने के पूर्ववर्ती सरकार के फैसले पर दो दिन पहले ही रोक लगाई। अब राज्य में कोरोना के बढ़ते मरीजों को देखते हुए कांग्रेस पार्टी फिलहाल सरकार के खिलाफ मौखिक और पत्राचार के माध्यम से विरोध जता रही है। इसी कड़ी में पार्टी के वरिष्ठ नेता और पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने सोशल मीडिया के जरिए विरोध जताते हुए पत्र लिखा है। जिस पत्र का जिक्र हम यहां पर आपसे कर रहे हैं उसमें पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ लिखते हैं, प्रदेश के कर्मचारियों एवं स्थायी कर्मियों को मेरी सरकार द्वारा 16 मार्च 2020 को छठवीं एवं सातवें वेतनमान के प्रकाश में एक सौ चौंसठ फीसदी और सत्रह फीसदी महंगाई भत्ता स्वीकृत किया गया था। आपकी सरकार द्वारा इस कर्मचारी हितैषी फैसले को रद्द करने का निर्णय एक तरफा और दुराग्रहपूर्ण है। पत्र में आगे कमलनाथ ये सवाल करते हैं, क्या प्रदेश के छोटे कर्मचारियों को न्याय देने का निर्णय एक गलत निर्णय है? एक चुनी हुई सरकार के फैसले को पलटकर क्या आपकी सरकार कर्मचारियों से बदला ले रही है? मैं और मेरे पार्टी ऐसे फैसलों का सड़क से लेकर सदन तक पुरजोर विरोध करेंगे। पत्र में कमलनाथ ने प्रदेश सरकार के फैसले को वापस लेने और कोरोना महामारी के कारण उपजी विषम परिस्थितियों के बीच कर्मचारियों को राहत दिए जाने की मांग भी की है। खैर, अब देखना होगा कमलनाथ के इस वार पर मुख्यमंत्री shivraj singh chauhan क्या जवाब देते हैं। SPN9news से मेघा की रिपोर्ट।